ये मेरा माँ बचपन से एक बोलती है, हालांकि ठीक से नहीं बोल पाती है, ज़्यादा पढ़ी लिखी तो नहीं है। इदम तीर्थम इदम तीर्थम भ्रमन्ति तामस जना आत्मतीर्थम न जानान्ति न जानन्ति मूढ़ानाम मनुष्यगणाः, ऐसा कुछ बोलती है। मैं भी किसी कहीं ये किताब में सूत्र को नहीं देखा हूँ, लेकिन वो कहीं बचपन से सुनी होगी और आ, लेकिन बोलती तो है लेकिन नहीं मानती, खुद घूमती रहती है, सौ तीर्थ घूमती रहती है, ठीक है, <laughs> लेकिन उसको अगर मैं सुना दूँ तो मेरे ऊपर क्रोधित हो जाती। मतलब इसके सूत्र का अर्थ है कि इधर तीर्थ जाना है, उधर जाना है, वो मंदिर जाना है, ये पूजा जाना है, वो पंडित जाना है। इदम तीर्थम इदम तीर्थम भ्रमंती तामस जना, तामसिक लोग घूमते हैं, लेकिन आत्मतीर्थ न जानन्ति, मेरे अंदर वो सबसे बड़ा तीर्थ है ये नहीं जानते हैं, वो जीवन भर उनका छुपा हुआ रह जाता है, लेकिन वो ज़्यादा घूमेगी। <laughs> तो ये कहना कि मैं कैसे जाऊं, कैसे करूं, ये रूल बता दीजिए, सूत्र बता दीजिए। एक ही सूत्र है जब जगन्नाथ जी के पास जाते हो, और दूसरा कोई सूत्र नहीं है। दोनों हाथ उच्च बाहु करके खड़ा हो जाओ और कहो, प्रभु तेरे शरण में, तेरे कृपा से, तेरे दया से आ रहा हूँ। और अगर उसमें अंदर सिहरित हो जाए, दो बूंदा अंदर का आंसू निकल जाए, तो समझना कि वो सुन लिया। तुम्हारे अंदर वो भाव भक्ति आ जाए, तो वो तुम्हारे अंदर वो रोमांच आ जाए, तुम्हारे अंदर वो एक शांत भाव आ जाए, एक ऊर्जा आ जाए, फिर क्या सात लाख लोगों का भीड़, क्या दस लाख लोगों का रथ यात्रा पुरी का भीड़, क्या तीस लाख लोगों का भीड़, तुम भी उस अनंत में एक अनंत होके, एक मॉलिक्यूल्स, एक पार्टिकल्स, एक अणु बन के वहाँ विलीन हो जाओगे। और इसलिए हमारे उड़ीसा में है कि रथे तु वामनम दृष्ट्वा पुनर्जन्मम न भविष्यति कहा गया। और बहुत लोग रथ यात्रा में जानते हैं वहाँ पर मास मूवमेंट हो सकता है, वो कुछ भी भगदड़ हो सकता है, मरते हैं लोग। बहुत सारे रथ यात्रा में लोग मरे हैं, कोई रथ का चक्का के नीचे आके मरा है, कोई भीड़ में जब मतलब चपट के मरा है, कोई सुनने वाला हुआ नहीं, कोई जगन्नाथ वगन्नाथ नहीं। वो बड़दांड में जब ऐसा कुछ घटता है लोग मरते भी हैं, एक्सीडेंटल डेथ बहुत होता है। और अगर कुछ हुआ, किसी को लू लग गया, किसी को एक्सीडेंटल हार्ट अटैक कुछ भी हो जाता है, तो उसके लिए जो सर्व सेवा वाली हैं वाले हैं, ट्रेचर लेके बॉडी को ऊपर के या पेशेंट को ऊपर उठा के दौड़ के हॉस्पिटल या जो नियर बाय छोटे छोटे रहते हैं वहाँ आसपास में, वहाँ लेके पहुँचते हैं। वो भीड़ में भी नहीं पहुँच पाते हैं तो टपक जाते हैं वहाँ, लेकिन उसका इच्छा है बच जाते हैं।
कंसेप्ट क्लियर है ना? तो इसलिए ये कहना कि कैसे जाएं, क्या नियम को, क्या कानून, भक्ति में प्रेम में कोई नियम कानून नहीं रहता। नियम कानून रहता है कर्मकांड में, पूजा पाठ में, हवन तर्पण जप मार्जन में। और भक्ति हो गया फिर तो शक्ति हो ही गया, भक्ति मिल गया तो फिर तुम्हारा सारेक ग्रह दशा अंतर्दशा, क्या काल सर्प दोष, क्या पितृदोष, क्या मातृदोष, क्या गधा दोष, क्या घोड़ा दोष, क्या भेड़ दोष, क्या बकरी दोष, कौन राहु कौन केतु, कोई माय का लाल में दम नहीं है, कोई माय का लाल में दम नहीं है तुम्हारे भक्ति के आगे कोई तुम्हारा कुछ एक बाल भी बांका कर दे। और इसीलिए तो दिया वो भक्ति योग का हिंदी वाला किताब, <laughs> फोटो उठा के भेज दिया, पढ़ा नहीं, मैं क्या करूं? तुम्हारा, तुम्हें दिया, बहुत सोच समझ के दिया कि जप भी करते हो, मंत्र भी करते हो तो भक्ति के साथ, अवेयरनेस के साथ। बिना अवेयरनेस का मंत्र फेल्योर कब होता है? जब हम लोग without alertness, without awareness, without adding our consciousness in the mantra, माला पकड़ रहे हैं, मतलब ये तीन माला हो गया, चार माला हो गया, लिखो, लाख माला करो ना, एक माला भी किया और पूरे भक्ति भाव के साथ किया, फुल कॉन्शियसनेस के साथ, मंत्र में चेतना को भरोगे, मंत्र में चेतना को भरोगे। मंत्र कोई काम का नहीं है, मंत्र किताब में है, यूट्यूब में है, पंडितों के मुंह में है, किताब में है, क्या होगा? लेकिन मंत्र तभी ट्रिगिंग होता है, फायरिंग होता है, असंभव को संभव कर देता है, शत्रु को मार देता है और मरने वाले को बचा देता है, जब उसमें कॉन्शियसनेस, चेतना मिलता है, ड्राइव होता है। अब जब माला पकड़ के बैठा, क्यों? बोला जप कर रहे हैं। बोला क्यों? शांत होना है। अब बेटा टेंशन इसलिए है कि कब खत्म होगा, कितना माला खत्म हुआ, ये एक माला, दो माला, तीसरा माला, चौथा माला किया कि नहीं, फिर माला पलट के देख रहा है। फिर वो, अ, जप मुनि जो बोलते हैं, गोमुखी है, उसके अंदर फिर हाथ घुसा, ये माला खत्म हुआ कि नहीं हुआ, कब खत्म हुआ, आ टेंशन, जल्दी जल्दी करना है, फोन आ रहा है, देखो वो आया, मत करो जप, मत करो, कोई मतलब नहीं। और कोई नहीं बोला है कि आपको डेढ़ लाख खत्म करना है। एक माला लो ना पूरे कॉन्शियस के साथ, एक माला पूरे कॉन्शियसनेस का जीवन ऊर्जा को प्रचंड परिवर्तन कर देता है।
मैं बचपन में था, मेरे डिवाइन लाइफ सोसाइटी स्कूल था, दिव्य जीवन निकेतन स्वामी शिवानंद वाला। एक स्वामी जी महाराज आए थे, या मैं हमारे एक गुरु हैं पांडव सर, छोटा सा कहानी बनाते थे। एक ऋषि के पास कोई महापापी आया और वो बोला, मेरा पाप मोचन कर दो प्रभु, बहुत दुखी हूँ, बहुत कष्ट में हूँ, पाप का परिणाम भयंकर हो रहा है। तो वो बोला, ठीक है, हो जाएगा, वो कोई बड़ा बात है, ये तो हमारा मायात का खेल है, ऐसा करो तीन बार राम राम बोल दो, जाओ। दे दिया तीन बार राम राम, बोल दिया तीन बार राम राम। अब कैसा लग रहा है? बोला ठीक लग रहा है। ठीक हो गया, पाप कट गया, देखो चेक करो नेट में, देखो कितना पाप बाकी है। तो ऑन किया, लैपटॉप मारा, आ, पाप जीरो जीरो, चल भाग। उसके बाद वो ऋषि का ऋषि आया, अपना बेटा, बोला पिताजी, बोला बड़ा बहादुर, क्या हुआ? बोला वो आया था पापी, उसको तीन बार राम राम बोल दिया, परामुक्त हो गया। बाप एक लापड़ खींच की, बोला एक राम राम में होने वाला था, तुम तीन मेडिसिन डोज दे दिया। भक्तिपूर्वक कॉन्शियस के साथ, चेतना के साथ दीक्षित होके, गुरु शरणापन्न होके, एक मंत्र काफी होता है आदमी को उद्धार करने के लिए। और नहीं है चौदह साल दिया जला के बैठो, अखंड दीप जला के बैठो, चौदह साल तपस्या कर लो, चौदह साल माला के ऊपर माला और ताला के ऊपर ताला ठोक लो। हम लोग बोलते हैं बारह वर्ष तपिया अस्या सुखुआ पुड़ारे गला, मतलब बारह चौदह साल जो तपस्या किया वो उसको सुखुआ मतलब सूखा हुआ मछली, उसको पुड़ाते हैं, जलाते हैं, रोस्ट करते हैं और उसके बाद खाते हैं। बोले सारा बारह साल का तपस्या एक सूखा माछ पुड़ा के खा गया, खत्म हो गया। समझ में नहीं? आगे, आगे बात सुन।